उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, अगर जिद हो जीतने की तो हार भी हरा नहीं सकती। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का एक बार फिर से Sudarshan Paramedical के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर हार्दिक स्वागत। मैं आपके बीच राम सैनी और आज अपन पढ़ने वाले हैं जो आपके पीछे थंबनेल में दे रखा है। तो आज की क्लास शानदार रहने वाली है। हम कम समय के अंदर ब्लड को किस प्रकार से कवर करने वाले हैं। तो जो rrb paramedical की तैयारी कर रहे हैं या फिर मैं बात करूं bsf की जो तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना, उसके लिए आज का जो टॉपिक रहने वाला है भाई वो ब्लड के बारे में रहने वाला है और इस ब्लड वाले टॉपिक को भी अपन बोथ लैंग्वेज के अंदर पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं समय की कीमत को जानते हुए कि ब्लड क्या होता है। तो वहीं से स्टार्ट करेंगे अपन, इंट्रोडक्शन से होते हुए, फंक्शन कंपोजिशन से होते हुए इसके क्लासिफिकेशन के चार्ट की तरफ चलेंगे, ठीक है। तो देखो सबसे पहले बात करेंगे ब्लड के बारे में और ब्लड के इंट्रोडक्शन के अंदर अपन क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज की इस क्लास में। तो देखो <clears throat> ब्लड के इंट्रोडक्शन की अगर अपन बात करें, इंट्रोडक्शन इंट्रोडक्शन ऑफ ब्लड यानी कि ब्लड क्या होता है, ब्लड काम क्या करता है, उसके बारे में अगर अपन चर्चा करें तो देखो ब्लड जो होता है एक प्रकार का क्या होता है, कनेक्टिव टिश्यू होता है। क्या होता है भाई? ब्लड होता है कनेक्टिव टिश्यू। ये आ गया आपका कनेक्टिव टिश्यू। और इस कनेक्टिव टिश्यू के साथ ही अगर अपन बात करें कि ब्लड जो है हमारे शरीर में किस फॉर्म में पाया जाता है भाई, लिक्विड फॉर्म में पाया जाता है। किस फॉर्म में पाया जाता है? ये लिक्विड फॉर्म के अंदर पाया जाता है। इसके अलावा अगर अपन बात करें कि सर इसका कलर कैसा होता है, तो कलर की अगर अपन बात करें तो ये रेड कलर का होता है। कैसा होता है भाई? रेड कलर का होता है। और रेड कलर होने का कारण क्या है? तो ये ऑक्सीजनेटेड होने के कारण। क्या? ऑक्सीजनेटेड, ऑक्सीजनेटेड होने के कारण इसका कलर जो होता है भाई कैसा होता है, रेड होता है। इसके अलावा अगर अपन बात करें कि इस ब्लड के अंदर हीमोग्लोबिन प्रोटीन पाई जाती है। क्या पाई जाती है भाई? हीमोग्लोबिन, हीमोग्लोबिन प्रोटीन प्रेजेंट होती है। क्या प्रेजेंट होती है? हीमोग्लोबिन प्रोटीन प्रेजेंट होती है, ठीक है भाई। इसके अलावा अगर अपन बात करें कि ये जो ब्लड है सर हमारे शरीर के अंदर कहां पे मिलता है, तो ये ब्लड ब्लड वेसल्स के अंदर सर्कुलेट करता है। किसके अंदर सर्कुलेट करता है? ब्लड वेसल्स के अंदर सर्कुलेट करता है। तो अगर अपन बात करें कि always circulate in, always circulate in blood vessels, और ब्लड वेसल्स की बात करें तो ब्लड वेसल्स को हमने सीवीएस कार्डियोवास्कुलर सिस्टम के अंदर पढ़ा था, आर्टरी और वेन्स के बारे में हमने क्या पढ़ा था, वहां पे पढ़ा था, ठीक है ना। इसके बाद बात करें कि इसको हम ट्रांसपेरेंट या फिर नॉन ट्रांसपेरेंट फ्लूइड कहते हैं, तो ये एक प्रकार का आपके नॉन ट्रांसपेरेंट फ्लूइड होता है। कैसा होता है? नॉन ट्रांसपेरेंट, नॉन ट्रांसपेरेंट और ये होता है बेसिडिक यानी क्षारीय फ्लूइड होता है। कैसा फ्लूइड होता है? क्षारीय तरल होता है। तो इंट्रोडक्शन के अंदर ये सारी सारी चीजें आपको पता होनी चाहिए। इसके बाद अगर अपन बात करें कि सर आर्टरी के अंदर किस प्रकार का ब्लड बहता है, तो आर्टरी के अंदर अपन बात करें तो रेड ब्लड सर्कुलेट करता है। कैसा ब्लड सर्कुलेट करता है? अगर अपन बात करें यहां से इंट्रोडक्शन को आगे बढ़ाते हुए कि अगर हम बात करें सर आर्टरीज के अंदर, तो आर्टरीज में हमारा रेड ब्लड सर्कुलेट करता है। कैसा ब्लड सर्कुलेट करता है? Red blood. तो सर अगर मैं बात करूं वेन्स के अंदर, तो वेन्स के अंदर आपका कैसा आ जाएगा? वेन के अंदर आ जाएगा आपका पर्पल ब्लड आ जाएगा। कैसा आ जाएगा? पर्पल ब्लड हो जाएगा। आर्टरी की बात करें, हार्ट से ब्लड को ले जाने का काम करती है, वेन्स जो है उसको वापस लाने का काम करती है। आर्टरीज के अंदर आपका कैसा ब्लड बहता है, तो इसके अंदर हम बात करें O2 blood बहता है। कैसा बहता है? O2 blood. इसकी हम बात करें इसके अंदर CO2 blood यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड और ऑक्सीजनेटेड ब्लड दोनों की हमने क्या की चर्चा की, ठीक है ना। इसके बाद हम बात करें हमारे ब्लड को फ्लूइड ऑफ लाइफ कहा जाता है। क्या कहा जाता है? यहां पे अगर अपन बात करें इस ब्लड को हम क्या कह सकते हैं सर? इसको हम कह सकते हैं फ्लूइड ऑफ लाइफ कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? इसको फ्लूइड ऑफ लाइफ कह सकते हैं। इसके अलावा अगर अपन बात करें इसको फ्लूइड ऑफ ग्रोथ भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? फ्लूइड ऑफ ग्रोथ, ठीक है भाई। तो फ्लूइड ऑफ ग्रोथ भी इसी को ही कहा जाता है। इसके अलावा हम इसको क्या कह सकते हैं? फ्लूइड ऑफ हेल्थ भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं इसको हम अगर बात करें fluid of health, fluid of health भी कह सकते हैं, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे टर्म्स जो है अपन किसके लिए यूज करते हैं? इस ब्लड के लिए। तो ब्लड के इंट्रोडक्शन के अंदर हमने ये खूब सारी चर्चा की है। बिल्कुल अगर आपको ये मेरी क्लास पसंद आती है भाई, ठीक है ना, तो इस पे लाइक करें, इसके ऊपर एक बढ़िया सा कमेंट्स करें और नेक्स्ट टॉपिक भी आपको कौन सा पढ़ना आप बिल्कुल मुझे बता सकते हैं। और अगर चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। अब देखो अपन बात करते हैं ब्लड के फंक्शंस के बारे में, ठीक है ना। हमारा जो टॉपिक है इंट्रोडक्शन के बाद हम बात कर रहे हैं फंक्शंस ऑफ ब्लड के बारे में। किसके बारे में बात करने वाले हैं? फंक्शंस ऑफ ब्लड के बारे में। ये ब्लड जो है भाई काम क्या क्या करता है सर? तो काम जो मैं बोलूं और दाम भी हम डिसाइड करेंगे, ठीक है। तो ब्लड कहेगा नहीं, काम तो मैं खुद ही बताऊंगा, ठीक है। तो ये न्यूट्रिशन से संबंधित फंक्शन, इसके खूब सारे फंक्शन की अगर बात करें तो इसमें इसका आ जाता है एक तो आपका न्यूट्रिशनल फंक्शन, ठीक है ना, न्यूट्रिशनल फंक्शन इससे संबंधित। इसके अलावा अगर अपन बात करें यानी पोषण से संबंधित कार्य करता बिल्कुल करता है, रेस्पिरेटरी से संबंधित काम करता है बिल्कुल करता है, रेस्पिरेटरी फंक्शन भी कह सकते हैं, रेस्पिरेटरी फंक्शन, ठीक है ना, रेस्पिरेटरी फंक्शन। इसके अलावा अगर अपन बात करें कि ब्लड और क्या काम करता है तो एक्सक्रेटरी के भी काम करता है, बिल्कुल एक्सक्रेटरी फंक्शन भी होते हैं इसके, ठीक है ना, एक्सक्रेटरी फंक्शन की बात करें वो भी होते हैं, ठीक है ना, उत्सर्जन का भी काम करते हैं, ठीक है। इसके अलावा और क्या काम करता है तो हमारे शरीर के अंदर बॉडी के टेम्परेचर को रेगुलेट करने का काम करता है, ठीक है ना। तो इसलिए हम कह सकते हैं regulation of Regulation of body temperature, ठीक है ना, रेगुलेशन ऑफ बॉडी टेम्परेचर, ठीक है। इसके अलावा और क्या काम करता है, तो खूब सारे काम करता है। क्या हमें ये रोगों से बचाने का काम करता है? बिल्कुल करता है, इसीलिए हम इसके कह सकते हैं कि ये डिफेंसिव फंक्शन भी काम करता है, ठीक है ना, डिफेंसिव फंक्शन भी करता है। इसके साथ ही कुछ ये स्टोरेज फंक्शन भी करता है। क्या करता है? स्टोरेज फंक्शन की बात करें तो ये भी काम करता है, स्टोरेज फंक्शन के काम भी करता है। इसके अलावा अगर हम बात करें तो हमारे शरीर के अंदर एसिड और बेस का बैलेंस बना के रखता है, ठीक है ना। तो balance of balance of acid and base, ठीक है ना, अम्ल तथा क्षार का बैलेंस बनाए रखने का काम करता है, एसिड बेस के बैलेंस को रेगुलेट करने का काम करता है, ठीक है ना। फिर इसके बाद हम बात करें कि ये ट्रांसपोर्टेशन का काम भी करता है। किसका काम करता है? ये ट्रांसपोर्टेशन का काम भी करता है, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है ना। ट्रांसपोर्टेशन के रूप में ये एंजाइम को ले जा सकता है, ये खूब सारे हॉर्मोन्स को लेके जाता है। तो इतने सारे काम कौन करता है? ये ब्लड काम करता है। इसके अलावा ये ये वाटर के बैलेंस को भी बना के रखता है। हमारे शरीर के अंदर क्या करता है? वाटर के वाटर बैलेंस को भी बना के रखता है। क्या करता है? वाटर बैलेंस को भी बना के रखता है, ठीक है। तो ये खूब सारे फंक्शंस की अगर अपन बात करें तो ये ब्लड करता है, ठीक है। अब अपन बात करते हैं इसके प्रॉपर्टीज के बारे में, ठीक है ना। ब्लड की प्रॉपर्टीज के बारे में अगर अपन बात करें, properties of blood, properties of blood की अगर अपन बात करें तो देखो प्रॉपर्टीज ऑफ ब्लड के अंदर अपन किस किस की चर्चा करेंगे, तो ब्लड की प्रॉपर्टी के बारे में अगर अपन बात करें तो देखो <clears throat> तो प्रॉपर्टी यानी ब्लड के कलर की बात करेंगे, पीएच की बात करेंगे, ग्रेविटी की बात करेंगे, इसके वॉल्यूम की बात करेंगे, ठीक है। तो अगर हम बात करें सबसे पहले ही कलर की, हमने बात की, इसका कलर कैसा होता है? रेड। और ये किसके कारण होता है? ये ऑक्सीजनेटेड होने के कारण होता है। लेकिन हमने ये भी बात की कि आर्टरी के अंदर कैसा होता है? रेड होता है। लेकिन हमने ये भी बात की कि वेंस के अंदर कैसा होता है? पर्पल होता है। वेंस के अंदर कैसा होता है भाई? पर्पल होता है। तो ये हमने बात की थी। इसके अलावा अगर हम इसके पीएच की बात करें, इसके अगर हम पीएच की बात करें तो पीएच होती है इसकी 7.4। 7.4 का मतलब ये आपकी बेसिडिक होती है, ठीक है ना, ये आपकी क्षारीय होती है, ये आपकी स्लाइटली एल्केलाइन होती है। कैसी होती है ये? अगर अपन बात करें स्लाइटली स्लाइटली एल्केलाइन होती है। कैसी होती है भाई? स्लाइटली एल्केलाइन होती है, ठीक है। इसके अलावा अगर अपन बात करें इसके हम स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करें, ठीक है ना, स्पेसिफिक ग्रेविटी, स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करें तो ब्लड के स्पेसिफिक ग्रेविटी की बात करें तो कितनी होती है दोस्तों, तो ब्लड की स्पेसिफिक ग्रेविटी होती है 1.052 से 1.0, 1.052 से 1.062 के बीच में होती है। कितनी होती है? 1.052 से 1.062 के बीच में होती है, ठीक है। वॉल्यूम की अगर अपन बात करें, इसके अगर अपन वॉल्यूम की बात करें कि इसका वॉल्यूम क्या होता है, ब्लड के वॉल्यूम की अगर अपन बात करें तो वॉल्यूम अपन तीनों के अंदर ही चर्चा कर लेते हैं, ठीक है ना। वॉल्यूम की बात करें, मेल के अंदर कितना होता है, फीमेल के अंदर कितना होता है, इसकी अगर अपन बात करें तो देखो मेल की कहानी बात करें तो मेल के अंदर हो जाता है अपना पाँच लीटर, ठीक है ना। एडल्ट मेल के अंदर पाँच लीटर और फीमेल के अंदर साढ़े चार लीटर, ठीक है ना, साढ़े चार लीटर, ठीक है। फिर अपन बात करते हैं इसके प्रॉपर्टी के अंदर नेक्स्ट पॉइंट की अगर अपन बात करें तो इसके हम टेस्ट की बात करें तो ये इसका टेस्ट जो होता है, इसके टेस्ट की बात कर लेते हैं, ठीक है। इसके टेस्ट की बात करें तो टेस्ट होता है इसका सॉल्टी, यानी सॉल्ट की तरह इसका टेस्ट होता है। कैसा होता है? साल्ट की तरह इसका टेस्ट होता है, ठीक है। इसके हम मास की बात करें, ठीक है ना, इसके हम <clears throat> इतने सारे पॉइंट की बात की तो इसके हम मास के बारे में बात करते हैं, ठीक है। और मास यानी कि द्रव्यमान की बात करें तो ये 8% ऑफ द बॉडी मास, ठीक है ना, बॉडी का 8% होता है, 8% of the, 8% of the body mass, ठीक है ना। शरीर के वेट का कितना होता है? 8% होता है। कितना होता है भाई? 8% होता है। देन हम बात करें इसके टेम्परेचर की, ठीक है ना, इसके टेम्परेचर की बात करें, ठीक है, इधर लिख रहा हूं मैं, इसके टेम्परेचर की बात करें, इसके टेम्परेचर की बात करें अपन, टेम्परेचर की अगर अपन बात करें तो टेम्परेचर हो जाता है 30। तो देखो टेम्परेचर की अगर अपन बात करें, टेम्परेचर इसके लिए आ जाता है आपका 38 डिग्री सेल्सियस। कितना आ जाता है? 38 डिग्री सेल्सियस। और अपन फ़ारेनहाइट के अंदर बात करें तो 100.4 डिग्री फ़ारेनहाइट जो है इसका टेम्परेचर हो जाता है। ये अपन प्रॉपर्टीज की इसकी बात करते हैं, ठीक है ना, किसकी बात करते हैं? प्रॉपर्टीज की। कंपोजिशन ऑफ ब्लड की अगर अपन बात करें, composition of, composition of, composition of blood, composition of blood यानी ब्लड के कंपोजिशन की सर अपन बात करें तो देखो कंपोजिशन ऑफ ब्लड के अंदर क्या पढ़ेंगे कि जिस प्रकार से हमारा शरीर कोशिका और ब्लड से मिलकर बना होता है, वैसे ही अगर अपन ब्लड की बात करें तो ब्लड के अंदर एक आ जाती है आपके प्लाज्मा प्रोटीन, क्या आ जाती है? प्लाज्मा प्रोटीन, और इधर आ जाती है ब्लड की खुद की कोशिकाएं, क्या आ जाती है? ब्लड की खुद की कोशिकाएं, ठीक है ना। तो प्लाज्मा प्रोटीन की बात करें तो 92% इसके अंदर क्या होता है भाई? वाटर होता है। क्या होता है? वाटर होता है। बाकी जो रिमेनिंग पार्ट है उसमें अदर सब्सटेंस होता है। नेक्स्ट क्लास के अंदर अपन ये सारी चीजें पढ़ने वाले, ठीक है। और ब्लड के अंदर इसकी कितनी मात्रा होती है तो 55% होती है, तो पीछे ये कितना बच गया आपका 45%।
ब्लड सेल्स के रूप में कौन कौन सी इसके अंदर पाई जाती है, तो हम बात करें यहाँ पे अपनी आरबीसी आ जाती है, डब्ल्यूबीसी आ जाती है। अरे बोलो भाई, आरबीसी आ गई, डब्ल्यूबीसी आ गई, और क्या आ गई, अपनी प्लेटलेट्स आ गई। क्या आ गई भाई, प्लेटलेट्स आ गई। इस आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स की बात करें, इस आरबीसी को कहा जाता है आपके इरिथ्रोसाइट्स। क्या कहा जाता है, इरिथ्रोसाइट्स कहा जाता है। इसकी हम बात करें, इसको हम क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट कहते हैं। क्या कहते हैं, ल्यूकोसाइट। इसकी हम बात करें, इसको हम क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट्स कहते हैं। क्या कहते हैं, थ्रोम्बोसाइट। मजा आ रहा है ना भाई, ठीक है ना। तो ये तो अभी क्या हुआ था, इंट्रोडक्शन हुआ, फंक्शन हुआ, प्रॉपर्टीज हुआ, कंपोजिशन हुआ, ब्लड पूरा का पूरा पड़ा है, ठीक है ना। तो इस प्रकार की क्लास लेनी है अगर आपको, तो आप हमारे Sudarshan Paramedical चैनल से बिल्कुल जुड़ सकते हैं। यहाँ पे आपको सारी की सारी क्लासें करवाई जाएगी, ठीक है। तो देखो, इसके बाद अगर मैं बात करूं <clears throat> कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, ठीक है ना। यहाँ पे आपको मेडिकल, paramedical, bsc nursing से संबंधित सारे के सारे इंफॉर्मेशन भी मिलेगी। और अगर आपको कोई डाउट हो तो मेरे जो व्हाट्सएप नंबर दे रखे हैं आपको, इस नंबर पे आप व्हाट्सएप मैसेज भी कर सकते हैं, कॉल भी कर सक करके आप अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं, ठीक है। और अगर आप paramedical के अंदर, paramedical के अंदर अगर आप rrb paramedical की तैयारी कर रहे हैं, या फिर आप बीएसएफ के अंदर paramedical lab technician की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है ना, या फिर पैरामेडिकल के संबंधित आप चाहे रेडियोग्राफर हो, चाहे आप रेडियोग्राफर की तैयारी करना चाहते हैं, चाहे आप lab technician, चाहे आप ओटी टेक्नीशियन की, चाहे चाहे आप आरआरबी के लिए स्टाफ नर्स की तैयारी करना चाहते हैं, तो बिल्कुल Sudarshan Paramedical के नाम से ये जो ऐप दे रखा है इसको आप डाउनलोड कीजिए, इस पर विजिट कीजिए। खूब सारे इस पे फ्री वीडियोज भी डाल रखे हैं, डेमो के लिए फ्री आपको पीडीएफ भी डाल रखी है, आप बिल्कुल विजिट करके देख सकते हैं। और इसी अंदाज में आपको सारे सब्जेक्ट्स अगर तैयार करने हैं तो बिल्कुल आप हमारे Sudarshan Paramedical परिवार के साथ जुड़ करके अपनी तैयारी को स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं, ठीक है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो बिल्कुल इसको लाइक करें, कमेंट्स करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।